हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से इस इंफॉर्मेशनल प्लेटफॉर्म जहां हम आप सभी तक भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर PhD एडमिशन से रिलेटेड कोई नोटिफिकेशन निकल कर आता है तो उसका इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद, जो कि एक Central University है इलाहाबाद की। यहाँ से PhD से रिलेटेड नोटिफिकेशन निकल कर आया हुआ है और PhD सीट की जो संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा है। ग्यारह सौ बयासी सीटों पर यहाँ रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं और ये जो सीट हैं वो सैंतालीस सब्जेक्ट से मांगे गए हैं, तो काफ़ी बड़ी मात्रा में सीटें निकल कर आई हुई हैं जिसके लिए यहाँ पर एप्लीकेशन मांगे जा रहे हैं। तो आज हम इस वीडियो में इसी टॉपिक के ऊपर डिस्कस करेंगे। हम यहाँ पर देखेंगे कि इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगे गए हैं और यहाँ पर जो लास्ट डेट रखा गया है इस एप्लीकेशन से रिलेटेड, इन सभी चीज़ों को वीडियो में स्टेप बाय स्टेप समझने का प्रयास करेंगे। तो जो लोग चैनल पर नए हैं या जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरीके का सभी अपडेट आप लोगों तक समय पर पहुंचता रहे। यहाँ पर जो रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है C R E T two thousand twenty four P H D admission के लिए मांगे जा रहे हैं, जिसमें एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जा रहे हैं सैंतालीस सब्जेक्ट में और इन सैंतालीस सब्जेक्ट में से तकरीबन ग्यारह सौ बयासी सीटें रखी गई हैं, जिनमें से सात सौ चौंसठ सीटें जो हैं वो यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर जो डिपार्टमेंट या जो सेंटर होते हैं उनमें से ये सीट मांगी जा रही है और चार सौ अठारह सीटें ऐसे हैं जो इस यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड कॉलेज हैं उनमें से ये सीटें निकल कर आई हुई हैं, जिसके लिए यहाँ एप्लीकेशन मांगे जा रहे हैं। यहाँ पर नेट और जेआरएफ के जो कैंडिडेट हैं उन्हें यहाँ पर लेवल वन और लेवल टू के एग्ज़ामिनेशन के प्रोसेस से गुजरना होगा और यहाँ पर जो लेवल वन का एग्ज़ाम है उनमें यहाँ पर एग्ज़ाम से एग्जेम्प्टेड रखा गया है, उनका किसी भी तरीके का कोई एंट्रेंस एग्ज़ाम यहाँ पर नहीं लिया जाएगा। वहीं जो लेवल टू में रहेंगे उनको यहाँ पर एग्ज़ाम देना पड़ेगा। एग्ज़ाम का जो पैटर्न है या जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा वो सिर्फ और सिर्फ प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद में ही कराया जाएगा। यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर ही एंट्रेंस का जो प्रोसेस है वो रहेगा। और यहाँ पर जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो सबमिशन आप कर सकते हैं उन्नीस जुलाई से, और उन्नीस जुलाई से इसका फॉर्म अप्लीकेंट होना स्टार्ट हो गया है। लास्ट डेट इसका अगस्त बारह दो हज़ार चौबीस तक रखा गया है, तो बारह अगस्त से पहले आप लोगों को फॉर्म अप्लाई कर लेना है इनके ऑफिशियल वेबसाइट से। तो जो लोग फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं वो इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और इनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपको गूगल पर सर्च करना होगा W W dot Allahabad university dot A C dot in, जहाँ पर आपको ये जो इनका ऑफिशियल पोर्टल है वो खुल कर आ जाएगा और यहीं पर आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करने को मिल जाएगा। अगर जिन लोगों को ये नोटिफिकेशन इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं मिल रहा है वो हमारे यूट्यूब, वो हमारे टेलीग्राम चैनल से इसे डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को मिल जाएगा। तो यहाँ आप जब फाइव नंबर के पॉइंट पर आएंगे तो यहाँ देख सकते हैं ऑल कैंडिडेट्स एग्जेम्प्टेड हैं। यहाँ पर जो आर ई, जो C R E T level one से बिलोंग करते हैं, इसमें इंक्लूड है नेट और जे आर एफ के जो कैंडिडेट हैं। और वहीं एग्ज़ाम के पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर आपका दो पेपर कराया जाएगा, जैसे अदर्स एग्ज़ाम में कराया जाता है। जो अ, <clears throat> अगर एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर दो पेपर आप लोगों को कराया जाएगा, जिस तरीके से अदर्स यूनिवर्सिटी या फिर एनटीए के द्वारा जो UGC नेट का एग्ज़ाम होता है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर भी आपका दो पेपर है। फर्स्ट पेपर में पचास क्वेश्चन रहेंगे, ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें एक क्वेश्चन के दो मार्क्स हैं और इसमें पच्चीस क्वेश्चन ऐसे रहेंगे जो रिसर्च मैथोलॉजी मैथोलॉजी से रहेंगे और पच्चीस क्वेश्चन इसमें जो रहेंगे सब्जेक्ट इस सब्जेक्ट से रिलेटेड यहाँ पर रहेंगे। वहीं यहाँ पर निगेटिव मार्किंग नहीं रखा गया है। और पेपर टू का जो पैटर्न है उसमें जो सब्जेक्ट है उसमें आप लोगों का सब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन रहेगा, स्मॉल क्वेश्चन है, मीडियम क्वेश्चन है, लॉन्ग क्वेश्चन भी यहाँ पर रहेगा और ये राइटिंग में रहने वाले हैं। टोटल यहाँ पर जो मार्क्स है दोनों पेपर के वो तीन सौ के रहेंगे। तो टाइम ड्यूरेशन यहाँ पर आपको ढाई घंटे का मिल जाएगा। इस ढाई घंटे के अंदर ही आप लोगों को अपना एंट्रेंस पेपर देना है। यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो जो लोग भी रिजर्व कैटेगरी से हैं या जो लोग यहाँ पर ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं उनको अठारह सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस पे करना होगा। वहीं एस सी एस को नौ सौ रुपये यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस पे कर अप्लाई करने के लिए आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर visit कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इनका ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगा। आप A U Pravesh two thousand twenty four dot C B T exam dot in पर visit करके फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप W W W dot A L L D U N I V dot A C dot in पर visit करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं वो फॉर्म अप्लाई कर ले। टोटल सैंतालीस सब्जेक्ट्स में यहाँ पर रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है। तो लगभग सभी सब्जेक्ट जो है सभी डिपार्टमेंट से यहाँ पर PhD admission के लिए एप्लीकेशन मांगे जा रहे हैं। ग्यारह सौ बयासी सीटों पर रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है। तो इंटरेस्टेड इंटरेस्टेड कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर लें लास्ट डेट से पहले। इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके के और भी इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहेंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thank you so much.